दिवाली आने वाली है बहुत जल्द, one of the best times of the year. नए कपड़े, मिठाइयां, रंगोली, चारों तरफ लाइट्स, अलग ही फील होता है, अलग ही वाइब आता है। And of course wish you all a very very happy Diwali in advance. जहां दिवाली की बात आती है वहां आ जाते हैं पटाखे। मैंने भी बचपन में बहुत फोड़े, I am sure आप लोग भी फोड़ते होंगे। लेकिन धीरे धीरे करके एक बात रियलाइज करी, पटाखे फोड़ना इज इक्वल टू तुम्हारे माँ बाप का पैसा जलाना। हाँ, उसके ऊपर पॉल्यूशन तो हो ही रहा है, एयर पॉल्यूशन है, नॉइज पॉल्यूशन है, एंड रास्ते पे जो दुनिया भर का कचरा होने वाला है वो अलग। लेकिन जिस दिन रियलाइज कर लिया पटाखे जलाना इज इक्वल टू पैसे जलाना, उस दिन से पटाखे फोड़ना बंद कर दिया। ठीक, लेकिन एक फेवरेट पटाखा हुआ करता था, रॉकेट। थम्स अप का कांच का छोटा छोटा बॉटल्स आता था, उसमें लगाते थे और उड़ाते थे। अब ये जो छोटा सा रॉकेट है ना, ये जो प्रिंसिपल पे काम करता है, उसी प्रिंसिपल पे ये बड़ा वाला रॉकेट जो स्पेस में जाने वाला है, ये भी उसी प्रिंसिपल पे काम करता है। And that is Newton's third law, every action has equal and opposite reaction. Don't worry, detail में एकदम विस्तार में बात करेंगे इसके बारे में, ठीक है। Hello everyone, my name is Parth and welcome back to my YouTube channel. तो हमने शुरू किया था space missions from SSC class 10 science 1 chapter number 10, जिसका देखेंगे Lecture 3। लास्ट लेक्चर होगा बेस्ड ऑन पेज 140 टू 143। आज जो भी टॉपिक्स पढ़ेंगे उससे रिलेटेड बहुत सारे questions at the end of the video डाले हैं, चेक दोज आउट, आपको हेल्प होगी। And we also have a Telegram channel जिसकी लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, जाओ और ज्वाइन कर लो। वहां पर अपडेट्स, लाइव लेक्चर के शेड्यूल्स, बिहाइंड द सीन्स, ये सब कुछ पोस्ट करते रहता हूं। तो मुद्दे पे आते हैं, बात करते हैं लॉन्च व्हीकल की। ये जो रॉकेट दिख रहा है ना, इसका नाम है PSLV, polar satellite launch vehicle. India ने खुद डेवलप करा हुआ है, इसके बारे में डिटेल में आगे जाके पढ़ेंगे। यहां ऊपर ये रहा हमारा छोटा सा सैटेलाइट। अब जो सैटेलाइट होता है ना, सैटेलाइट को रॉकेट के टॉप पार्ट में रखा जाता है, उसको हम बोलते हैं पेलोड। ध्यान से सुनना मेरी बात, सैटेलाइट को पेलोड बोलते हैं एंड उसको रॉकेट के टॉप पार्ट में रखा जाता है। एंड जो नीचे का पार्ट रहता है वहां पर क्या होगा, फ्यूल होगा, बहुत सारा फ्यूल एंड इंजन्स होंगे। अब जो फ्यूल होता है ना, वो भी दो तरह का होता है। Fuel can be of two types, एक होता है सॉलिड फ्यूल एंड एक होता है लिक्विड फ्यूल। अब मोस्ट ऑफ द रॉकेट्स जो हैं, मैक्सिमम रॉकेट्स, उनके अंदर सॉलिड एंड लिक्विड इन दोनों को कॉम्बिनेशन में यूज किया जाता है। एंड ऐसे भी कुछ रॉकेट्स हैं जिनके अंदर सिर्फ प्योरली लिक्विड फ्यूल भरा हुआ होता है। अब आप पूछोगे सर ये लिक्विड फ्यूल में लिक्विड क्या होता है? सुनो, Liquid hydrogen plus liquid oxygen, इसको यूज किया जा सकता है, या फिर केरोसिन एंड लिक्विड ऑक्सीजन, इसको यूज किया जा सकता है। ठीक, अच्छा, तो अब 3 2 1 एंड इग्निशन, इस तरह से हमारा फ्यूल बर्न होने लगेगा, इग्निशन होगा एंड अपना रॉकेट लॉन्च हो जाएगा। अब यहां पर ये इग्निशन काफी क्यूट लग रहा है ना, एकदम प्यारा सा लग रहा है। इतना प्यारा नहीं होता, जानलेवा हो सकता है। असली इग्निशन देखना है, असली रॉकेट लॉन्च कैसा दिखता है देखना है, देखो आया आया मजा आया। अभी देखो रॉकेट कैसे उड़ता है, ये आपको मैं स्टेप बाय स्टेप डिटेल में बताता हूं। सबसे पहला स्टेप, इंजन के अंदर फ्यूल को जलाया जाएगा, फ्यूल को बर्न करेंगे, fuel will be converted into a gas, fuel का बनेगा gas, and this gas will be at a very high temperature, एकदम गर्मा गर्म गैस प्रोड्यूस होगी, and because of the high temperature gas क्या होगी, एक्सपांड हो जाएगी। ठीक है, ये सब कहां पे हो रहा है, इंजन के अंदर हो रहा है। सुनो, the gas produced due to combustion of the fuel expands due to high temperature. Gas क्या हो गई, एक्सपांड हो गई। अब गैस को बाहर आना है, रॉकेट के बाहर आना है, लेकिन बाहर आने का जो रास्ता होता है वो बहुत छोटा होता है। तो ये जो गैस है, गर्मा गर्म गैस, ये एकदम फोर्स में बाहर आने वाली है। ठीक है, तो देखो, the gas will be expelled forcefully. Expelled मतलब क्या, बाहर फेंकी जाएगी। The gas will be expelled forcefully through the nozzles at the rear side of the launch vehicle. Nozzle मतलब क्या, देखो वहां पर ऐसा कोन दिख रहा है, कोन्स, उसमें से गैस फोर्सफुली बाहर आने वाली है, and this will create a thrust on the vehicle. Thrust मतलब क्या, पुश। अपना जो रॉकेट है उसको एक पुश मिलेगा, and this thrust will drive the vehicle high into space. Simple भाषा में बताता हूं, देखो भाई यहां पर देखो, इंजन जो है, इंजन क्या कर रहा है, गैस को नीचे पुश कर रहा है। इंजन गैस को नीचे पुश कर रहा है, गैस रॉकेट को ऊपर पुश कर रही है। Exhaust gas will push the rocket up. Engine gas को नीचे पुश कर रहा है, गैस रॉकेट को ऊपर पुश कर रही है। This is Newton's third law of action and reaction. Every action has equal and opposite reaction.
समझ में आई बात? कम ऑन, यस और नो। इंजन गैस को नीचे पुश करेगा, गैस रॉकेट को ऊपर पुश करेगी। Newton's third law of action and reaction, इस तरह से होगा हमारा रॉकेट लॉन्च। अच्छा, तो यहां पर क्या बोला है देखो, structure of the launch vehicle, launch vehicle का स्ट्रक्चर, उसकी साइज एंड उसके अंदर कितना फ्यूल भरा हुआ होगा, ये दो चीजों के ऊपर डिपेंड करता है। Number one, weight of the satellite, satellite का वजन, जितना वजन ज्यादा है उतना ज्यादा फ्यूल भरना पड़ेगा, उतना बड़ा रॉकेट यूज करना पड़ेगा। And number two, type of the satellite orbit, मतलब सैटेलाइट को अर्थ से कितना दूर लेकर जाना है, लो अर्थ ऑर्बिट में रखना है या फिर मीडियम अर्थ ऑर्बिट में रखना है या फिर जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट जो होती है, हाई अर्थ ऑर्बिट, वहां पर रखना है। ठीक है, तो इन दोनों चीजों के ऊपर डिपेंड करेगा स्ट्रक्चर ऑफ लॉन्च व्हीकल। ठीक, अब India में है ISRO, Indian space research organisation, इन्होंने दो टाइप के लॉन्च व्हीकल डेवलप किए हैं, PSLV एंड gslv। इन दोनों का फुल फॉर्म हमने लेक्चर वन में पढ़ा है, क्या आपको याद है? PSLV is polar satellite launch vehicle and GSLV is geosynchronous satellite launch vehicle. इनको ध्यान से देखो, गौर से देखो, क्या कुछ फर्क दिख रहा है? अपना PSLV थोड़ा पतला है, थोड़ा छोटा है, gslv मोटा है, चौड़ा है, बड़ा है, यस और नो? तो ये जो PSLV होता है ना, it is suitable to launch satellite into low earth orbit. 180 kilometre से लेके 2000 किलोमीटर का ये जो रेंज होता है, अगर मुझे सैटेलाइट को वहां छोड़ना है तो मैं किसको यूज करूंगा? PSLV को यूज करूंगा। ठीक है, छोटा सेट, छोटा लॉन्च व्हीकल है अपना। एंड अगर मुझे सैटेलाइट को जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट में छोड़ना है 35,780 किलोमीटर दूर, तो मैं इस मॉन्स्टर रॉकेट का, gslv का इस्तेमाल करूंगा। यहां तक बात समझ में आ गई, ठीक है। लेकिन एक प्रॉब्लम है, देखो, the fuel forms a major portion of the total weight of the launch vehicle. हमारा जो रॉकेट होता है ना, उसका maximum part, maximum weight fuel होता है। एग्जाम्पल, PSLV का वेट होता है 320 tons at the time of launch. Launch के वक्त 320 टन, उसमें से 90% फ्यूल होता है, 90% वेट फ्यूल का होता है। एंड gslv का वेट होता है 640 tons at the time of launch, उसमें से भी 90% वेट किसका होता है? फ्यूल का होता है। तो हमारे जो रॉकेट हैं उनको बहुत सारा फ्यूल लेकर उड़ना है। अरे यस और no, the vehicle has to carry a large weight of fuel with it.
तो ये जो फ्यूल का प्रॉब्लम है ना, इतना सारा फ्यूल लेकर उड़ना है, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम मल्टी स्टेज रॉकेट बनाते हैं। ये जो PSLV है, gslv है, these are multi stage rockets. इनके अंदर फ्यूल स्टेजेस में भरा हुआ होता है, इनके अंदर फ्यूल स्टेजेस में भरा हुआ होता है। इसका क्या मतलब है सर, स्टेज मतलब क्या? सुनो, ऐसे इसको खोल देते हैं थोड़ा। नीचे आपको चार छोटे छोटे रॉकेट दिख रहे हैं, इनको बोला जाता है बूस्टर्स। इनके अंदर सॉलिड फ्यूल भरा हुआ होता है। These are also called as SRB, solid rocket boosters, ठीक है, सॉलिड फ्यूल वाले। फिर बीच में होता है फर्स्ट स्टेज, रॉकेट का फर्स्ट स्टेज, उसके अंदर भी सॉलिड फ्यूल भरा हुआ है। उसके ऊपर आता है सेकंड स्टेज, इसके अंदर होता है लिक्विड फ्यूल। फिर ऊपर आता है थर्ड स्टेज, उसमें होता है सॉलिड फ्यूल। उसके ऊपर आता है फोर्थ स्टेज, जिसमें होता है वापस लिक्विड फ्यूल। एंड सबसे ऊपर होता है सैटेलाइट, मतलब हमारा पेलोड, ठीक है। तो ये जो फ्यूल होता है ना, वो इस तरह स्टेजेस में भरा हुआ होता है। इसका क्या फायदा सर, बताता हूं, बताता हूं, फायदा भी बताता हूं। अच्छा, अभी सॉलिड एंड लिक्विड, इनमें भी कुछ एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस होंगे। सबसे पहली बात, सॉलिड फ्यूल चीप होता है, सस्ता आता है, लेकिन एक प्रॉब्लम है, एक बार जला दिया, एक बार चिंगारी लगाया ना, फिर वो रुकने वाला नहीं है। उसका जो बर्निंग होता है, कंबशन, एक बार चालू हो गया फिर वो स्टॉप होएगा नहीं, उसको तुम बंद नहीं कर सकते, उसको तुम कंट्रोल नहीं कर सकते। The ignition can not be controlled. एक बार जल गया जल गया। अगर किधर कुछ सिस्टम में गड़बड़ है, स्ट्रक्चर में गड़बड़ है, तो धमाका होएगा, बूम बूम होएगा, ठीक है। लिक्विड फ्यूल महंगा आता है, एक्सपेंसिव है, लेकिन उसका जो कंबशन है उसको आप रोक सकते हो, उसको स्लो कर सकते हो, कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है। The ignition can be controlled. फर्क समझ में आ गया solid fuel and liquid fuel का। अच्छा, अब सबसे पहले इस PSLV का लॉन्च देखते हैं। तो जैसे ही रॉकेट लॉन्च होता है, सबसे पहले उसके जो बूस्टर्स होते हैं उनके अंदर का फ्यूल खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, बूस्टर सेपरेशन। जैसे ही बूस्टर के अंदर का फ्यूल खत्म होएगा उसको रिलीज कर देंगे, रॉकेट का वेट कम हो जाएगा तो उसकी वेलोसिटी और बढ़ेगी और फटाफट फटाफट ऊपर चढ़ने लगेगा, सिंपल। फिर आता है हमारा फर्स्ट स्टेज। जैसे ही फर्स्ट स्टेज के अंदर का सॉलिड फ्यूल खत्म हो जाएगा उसको भी हम रिलीज कर देंगे।
तो यहां होता है first stage separation complete, second stage ignition. Same बात, वेट कम हो गया तो स्पीड और बढ़ी, फटाफट ऊपर गया। सेकेंड स्टेज का फ्यूल खत्म, उसको कर दिया separate, second stage separation complete, third stage ignition. Weight और कम हो गया, स्पीड और मिली और ऊपर गया। फिर थर्ड स्टेज का फ्यूल खत्म, third stage release, third stage separation complete and फिर होगा फोर्थ स्टेज इग्निशन। समझा? स्टेजेस में भरा हुआ था फ्यूल, तो एक टंकी खत्म हुई, टंकी को छोड़ दो, दूसरी टंकी खत्म हुई, टंकी को छोड़ दो, धीरे धीरे अपने रॉकेट का वेट कम होते जाएगा, उसकी स्पीड बढ़ते जाएगी। सिंपल हिसाब समझ में आ गया। And after reaching a particular height, इसके अंदर जो सैटेलाइट होगा ना, पेलोड होगा, उसको रिलीज कर दिया जाएगा ऑर्बिट में। सिंपल। लेकिन यहां पर एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है देखो, the launch vehicles are very very costly, बहुत महंगा आता है, because they can be used only once. इसके नीचे का जो पार्ट्स था, बूस्टर था, first stage, second stage, third stage, ये सब धीरे धीरे अर्थ पे गिरेगा, डैमेज हो जाएगा, टूट जाएगा, फूट जाएगा, उनको वापस यूज नहीं कर सकते ना, तो हर बार मुझे नया रॉकेट बनाना पड़ेगा, खर्चा बहुत होएगा। That is why these launch vehicles are very costly. One time use rockets होते हैं ये, ठीक है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यूएसए ने स्पेस शटल को डेवलप किया था। अब यहां पर ध्यान से देखना, साइड में दो व्हाइट कलर का रॉकेट दिख रहा है, दो, ये क्या है? सॉलिड रॉकेट बूस्टर्स हैं। बीच में ऑरेंज कलर का टैंक दिख रहा है, वो मेन फ्यूल टैंक है जिसके अंदर लिक्विड फ्यूल होगा, एंड उसके ऊपर ऐसा एक मक्खी के जैसा प्लेन है, वो क्या है? स्पेस शटल है। सैटेलाइट को स्पेस शटल के अंदर रखा जाता है। अब सबसे पहले सॉलिड रॉकेट बूस्टर खत्म हो जाएंगे तो उनको सेपरेट कर देंगे, फिर मेन फ्यूल टैंक खत्म हो जाएगी उसको भी सेपरेट कर देंगे, फिर स्पेस शटल उसके भी अंदर फ्यूल होता है तो वो फ्यूल को जला के धीरे धीरे ऑर्बिट तक पहुंचेगा, सैटेलाइट को लॉन्च कर देगा, रिलीज कर देगा एंड स्पेस शटल अर्थ पे वापस आ जाएगा। समझ रहे हो? उस स्पेस शटल को हम वापस यूज कर सकते हैं, रीयूज कर सकते हैं। लेकिन ये जो टेक्नोलॉजी है ना, ये भी बहुत पुरानी है, आउटडेटेड है। लास्ट टाइम 2011 में यूज किया था स्पेस शटल को, उसके बाद इसको यूज नहीं किया, रिटायर कर दिया है। अब आज के टाइम पे नया टेक्नोलॉजी आया है, fully reusable rockets developed by SpaceX, Elon Musk का कंपनी। ये देख रहे हो, रॉकेट बूस्टर्स होते हैं ना साइड के, सेपरेट होने के बाद वो लोग अर्थ पे आके लैंड करेंगे, इनको वापस यूज किया जा सकता है, डैमेज नहीं होंगे।
ये देख रहे हो, ये क्या है, फर्स्ट स्टेज है। ये भी सेपरेट होने के बाद वापस आके लैंड करेगा सेफली, इसको भी वापस यूज किया जा सकता है। तो अगर फुल्ली रीयूजेबल रॉकेट्स बन जाते हैं तो कैन आई से रॉकेट बनाने का जो कॉस्ट है वो बहुत ज्यादा कम हो जाएगा, स्पेस ट्रैवल सस्ता हो जाएगा। अरे हाँ या ना, यहां तक बात समझ में आई? चलो आगे चलते हैं। आइए चलते हैं चांद पर। Let us talk about the moon missions. ऐसी बहुत सारी कंट्रीज हैं जिन्होंने अपना झंडा चांद के ऊपर गाड़ा है। For example we have Soviet Union, that is Russia. इनके स्पेस एजेंसी का नाम देखो क्या है, रॉसकॉस्मोस। मस्त नाम है ना, ऐसा बोलने को मजा आता है, Roscosmos. Then we have USA, उनका स्पेस एजेंसी है नासा, वेरी फेमस। यूरोप है, उनका है यूरोपियन स्पेस एजेंसी ESA। Japan का जैक्सा, चाइना का CNSA एंड India का ISRO, Indian space research organisation. ये सब लोग चांद पर पहुंचा है, लेकिन सबसे पहले कौन पहुंचा? The answer is Roscosmos, Soviet Union. इनका एक सैटेलाइट है लूना 1, 1959 में it entered the moon orbit. Moon को उसने चक्कर लगाया, मून को ऑर्बिट किया, लैंड नहीं हुआ, लूना 1 लैंड नहीं हुआ, लूना 1 ऑर्बिट किया। फिर इसी सीरीज में एक और सैटेलाइट है Luna 2। In 1959 it actually landed on the moon. अब एक बात समझ लो, ये सब कुछ आज से 60 साल पहले हो रहा है, 1959। आज के टेक्नोलॉजी में और उस जमाने के टेक्नोलॉजी में जमीन आसमान का डिफरेंस है। 1959 मेरे पापा 3 साल के थे, उस टेक्नोलॉजी को यूज करके सैटेलाइट को चांद तक भेजना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। ठीक है, तो इसी तरह से सोवियत यूनियन ने 1959 से लेकर 1975 तक 15 Moon मिशन किए। कितने? 15 Moon missions. तो ये मिशंस का फायदा क्या हुआ? What was the mission outcome? एक तो केमिकल एनालिसिस की, मून का जो सरफेस है उसके ऊपर कौन से एलिमेंट्स हैं, उनका क्या कंपोजिशन है, ये सब कुछ केमिकल एनालिसिस किया। फिर ग्रेविटी मेजरमेंट्स की, ठीक है, फिर रेडिएशन की स्टडी की, क्या मून के ऊपर कुछ रेडिएशन है, मैग्नेटिक फील्ड की भी स्टडी की, ठीक है, एंड स्टोन सैंपल्स को वहां से अर्थ पे वापस लेकर आए एंड उनका एनालिसिस अर्थ पे किया। ठीक है, तो ये सब कुछ हो रहा था 1959 से लेके 1975 तक। लेकिन यहां पर भी नासा शांत नहीं बैठेगा ना, यूएसए शांत नहीं बैठेगा। उस जमाने में कोल्ड वॉर चल रही थी between USA and Soviet Union. तो America also executed moon missions from 1962 to 1972। बहुत सारे Moon missions अमेरिका ने भी किए, उनको अपोलो मिशंस बोला जाता था। अब इनमें सबसे फेमस था अपोलो 11 मिशन ऑफ जुलाई 1969। पहली बार इंसान चांद पर पहुंचा, चांद के ऊपर कदम रखा। Neil Armstrong, he was the first man on the moon. उसके पैर का छाप आज भी चांद के ऊपर है।
सोच के गूजबम्स आते हैं कि उस टेक्नोलॉजी को यूज करके आज से 60 साल पहले, 50 साल पहले इंसान को चांद पर भेजा गया था। ठीक है, ह्यूज ह्यूज अचीवमेंट। लेकिन India भी पीछे नहीं है। India ने भी लॉन्च किया था चंद्रयान 1। 22 October 2008 it was India's first mission to moon and successfully एक सैटेलाइट चंद्रयान 1 उसको मून ऑर्बिट में इंजेक्ट किया। ठीक है, ये है चंद्रयान 1। इसने क्या डिस्कवर किया? It discovered water on the moon. ये भी पहली बार हुआ, पहली बार पता चला कि मून के ऊपर पानी है। India was the first country to discover water on moon and again a very proud moment for Indians. ठीक है, तो यहां तक बात समझ में आ गई। आगे चले, चांद तक तो पहुंच गए, लेकिन चांद के बाद क्या? What is the next step to reach Mars, मंगल ग्रह। बहुत सारी कंट्रीज ने मार्स तक पहुंचने की कोशिश की है and it is a very difficult mission, बहुत दूर है, ऑलमोस्ट आधे मिशंस फेल हो गए हैं। लेकिन फिर India ने लॉन्च किया mangalyaan. कभी लॉन्च किया? 5 नवंबर 2013। इसके ऊपर मूवी भी बनी है and it is a beautiful movie, very informative. अगर आपने नहीं देखी है तो I would recommend, देखो, काफी कुछ सीखने मिलेगा। ठीक है, so according to mangalyaan, Mars orbiter जो था सैटेलाइट, उसको सक्सेसफुली मार्शियन ऑर्बिट में प्लेस किया गया in September 2014। The satellite was placed into orbit in September 2014। Launch कभी किया था? नवंबर 2013। पहुंचा कभी? सितंबर। कितना टाइम लगा? 10 महीना। ठीक है, एंड ये जो मार्स ऑर्बिटर था सैटेलाइट, उसने क्या किया? It collected information of the Martian atmosphere and Martian surface. ठीक है, मार्शियन मतलब क्या? मार्स का। एंड एक और बात बताऊं, this was India's first Mars mission, पहला मिशन था and it was successful. We were successful in the first attempt, बहुत बड़ी बात है। एंड सोने पे सुहागा, mangalyaan जो था ना उसको PSLV में लॉन्च किया गया था, पोलार Satellite Launch Vehicle. छोटा रॉकेट है ना, सस्ता रॉकेट है। So this was the most cost effective interplanetary mission in the history of space missions. ठीक है, बात करते हैं about India and space technology. India के पास क्या क्या space technology अवेलेबल है। हमने ऑलरेडी लॉन्च व्हीकल्स के बारे में बात करी है, PSLV है और gslv है, polar satellite launch vehicle and geosynchronous satellite launch vehicle. PSLV Chhotu rocket, GSLV Motu rocket है। ठीक, फिर अपने पास बहुत सारे सैटेलाइट्स भी हैं। INSAT is Indian national satellite, GSAT is geosynchronous satellite. ये लोग क्या करते हैं? टेलीकम्युनिकेशन में हेल्प करते हैं, टेलीविजन ब्रॉडकास्टिंग, सैटेलाइट टीवी जो होता है ना, डिश टीवी, उसमें हेल्प करते हैं, एंड मीटियोरोलॉजिकल सर्विसेज।
मीटियोरोलॉजिकल मतलब क्या? Study of atmosphere, study of weather. कहीं पे तूफान आंधी आने वाला रहेगा तो हमें पता चल जाएगा। फिर एक और सैटेलाइट है EDUSAT. It is a type of geosynchronous satellite. EDUSAT क्या करता है? It is working in the field of education. Educational programs पूरे India में ब्रॉडकास्ट होने चाहिए, हर घर तक एजुकेशन पहुंचना चाहिए। That is the purpose of EDUSAT. ठीक है, फिर अपने पास है IRS, Indian remote sensing satellite. ये क्या करता है? It monitors and manages natural resources. Natural resources मतलब क्या? फॉरेस्ट हो गया, लेक्स हो गया, रिवर्स हो गया, उनको मॉनिटर करेगा, मतलब ऑब्जर्व करेगा एंड डिजास्टर मैनेजमेंट में भी हेल्प करने वाला है। ठीक है, and then we have IRNSS, Indian regional navigation satellite system, मतलब India का अपना खुद का जीपीएस। क्या करता है देखो, it can locate position of any place on the earth surface in terms of its precise latitude and longitude. मतलब ये किसी भी प्लेस का कोऑर्डिनेट्स बताएगा, उसका लैटिट्यूड क्या है, उसका लॉन्जिट्यूड क्या है, ये अपने को बताने वाला है, कोऑर्डिनेट्स बताएगा किसी भी प्लेस का। ठीक है, तो ये हो गए हमारे सारे सैटेलाइट, ये हो गई हमारी space technology and of course और भी अमेजिंग टेक्नोलॉजी डेवलप हो रही है इन India. एंड लास्टली बात करते हैं about space debris and its management. Debris मतलब कचरा, Space debris मतलब स्पेस में कचरा किधर से आया? सुनो, 6000 सैटेलाइट अब तक लॉन्च हुए हैं, उसमें से 3170 सैटेलाइट्स आर नॉन फंक्शनल, काम नहीं करते, ऐसे ही अर्थ के आजू बाजू घूम रहे हैं, वेस्ट है ना, कचरा ही है ना, कम ऑन यस और नो। फिर parts of the launcher detached during launching, जब रॉकेट लॉन्च होता है तो उसका बूस्टर रॉकेट है, उसका first stage, second stage, third stage, ये सारी चीजें कहीं ना कहीं अर्थ के आजू बाजू भी घूम सकती हैं, तो ये भी क्या हो जाएगा, Space debris, स्पेस का कचरा हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा। And debris generated due to collision of satellite with other satellites, जो नॉन फंक्शनल सैटेलाइट्स हैं वो आपस में टकराएंगे, टकराएंगे तो टूटेंगे, टूटेंगे तो उनके छोटे छोटे टुकड़े अर्थ के आजू बाजू घूमते रहेंगे, तो ये भी क्या हो जाएगा, Space debris. 2016 में एक स्टडी हुई थी, according to that study 2 crore pieces longer than 1 centimetre are orbiting the earth, and ये सारा Space debris है, बुलेट की तरह घूम रहे हैं वो लोग आजू बाजू। एंड अगर ये कचरा बढ़ते रहा तो एक पॉइंट के बाद रॉकेट लॉन्च करने में तकलीफ आएगी, because वो रॉकेट आगे जाके कचरे के साथ टकरा सकता है, कुछ एक्सीडेंट हो सकता है, एक्सप्लोजन हो सकता है, प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। ठीक है, and that is why we need reusable rockets जो स्पेस एक्स इलॉन मस्क का कंपनी डेवलप कर रहा है।
तो यहां पर खत्म करते हैं आज का लेक्चर एंड ये chapter space missions, it was a beautiful chapter to teach. I hope आपको भी उतना ही मजा आया है सीखने में, ठीक है। एंड टॉपिक से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हैं एट द एंड, उनको भी देख लेना। And of course <coughs> sorry, of course अगर लेक्चर अच्छा लगा है तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को, एंड मिलते हैं अगले लेक्चर में। Thank you so much for watching, peace out.